सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में जो अपडेट हम आप लोगों को देने वाले हैं वो देने वाले हैं bihar iti counselling 2022 के बारे में। तो आप लोगों का 2022 में यहाँ पे कब से counselling होने वाला है, किस तरह से आप लोगों के एडमिशन की प्रक्रिया होगी, पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाला है। सो फ्रेंड्स, आप लोगों का यहाँ पे बिहार आईटीआई का रिजल्ट काफ़ी टाइम पहले ही आ चुका है, लेकिन आप लोगों का यहाँ पे counselling डेट जारी नहीं किया गया था। लेकिन अब फाइनली यहाँ पे जो है counselling डेट को लेकर मैं इस वीडियो में अपडेट आप लोगों को देने वाला हूँ कि आखिर आप लोगों का यहाँ पे counselling किस तरह से होने वाला है, ऑफलाइन मोड या ऑनलाइन मोड, और आप लोगों को यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट जो है रिक्वायर किए जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को यहाँ पे counselling से पहले आप लोगों को सभी डॉक्यूमेंट्स को तैयार कर लेने हैं ताकि आप लोगों को यहाँ पे अच्छे से आप लोग counselling कर पाएँ, ताकि आप लोगों का बिहार आईटीआई 2022 में यहाँ पे एडमिशन आप लोग ले सकें। सो फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को बिना स्किप के अंत तक वॉच कीजिए ताकि आप लोगों को यहाँ पे bihar iti counselling 2022 के बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिल सके। सो फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करने, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर दें ताकि आप लोगों को के द्वारा इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिल सके और ऐसे ही बेहतरीन अपडेट्स आप लोगों को लगातार मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप लोग जो है बिहार आईटीआई 2022 के लिए counselling करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आने होंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पे ऊपर में एक लिंक दिखाई दे रहा होगा, B C E C B board dot Bihar dot government dot in. Link आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लिक करते ही आप लोग इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। इस वेबसाइट से ही आप लोगों का यहाँ पे बिहार आईटीआई 2022 के लिए counselling आप लोग कर पाएंगे। तो counselling के लिए सबसे पहले क्या क्या डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगने वाला है, counselling किस प्रक्रिया के तहत यहाँ पे होने वाला है, ऑफलाइन मोड या ऑनलाइन मोड, उसके बारे में हम आप लोगों को पहले अपडेट दे देते हैं। फिर आप लोगों को यहाँ पे counselling की तिथि भी बताएंगे, साथ ही साथ आप लोगों का कब से यहाँ पे counselling होगा वो भी आप लोगों को अपडेट दे देंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को एक यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा नोटिफिकेशन, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बिहार आईटीआई counselling डेट 2022। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स बताया जा रहा है कि बिहार आईटीआई counselling की प्रक्रिया ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। तो आप लोगों को जैसा कि पता है कि इससे पिछले वर्ष भी जो है Bihar ITI counselling online mode पे यहाँ पे किया गया था, जिसकी अधिक जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ही स्पष्ट की जा सकती है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोगों का हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप लोगों का जो भी counselling यहाँ पे होने वाला है वो आप लोगों का जो है ऑनलाइन मोड पे ही होगा। लेकिन यहाँ पे आधिकारिक तौर पे इसकी घोषणा अभी नहीं हुई है, लेकिन जल्द ही बीसीसीई बोर्ड द्वारा अधिक विज्ञापन जारी कर इसमें बताया जाए कि counselling की प्रक्रिया कब से कब तक होने वाली है। तो जैसा कि मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आप लोगों का, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी तक counselling का डेट जारी नहीं किया गया था, लेकिन ऐसी इसी सप्ताह में आप लोगों का यहाँ पे counselling का डेट जल्दी आ सकता है और जल्दी आप लोगों का counselling जो ऑनलाइन के माध्यम से आप लोगों का स्टार्ट हो सकता है। उसके बाद नीचे आएंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स इसमें लगने वाला है तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप लोग जो है कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। How to apply online for Bihar ITI counselling 2022। Bihar ITI counselling कैसे करें आइए जानते हैं। तो सबसे पहले आप लोग इस चार पॉइंट को अच्छे से याद कर लें कि इसमें अभ्यर्थी को सर्वप्रथम नीचे के लिंक पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। जैसा कि मैंने पहले ही आप लोगों को बताया कि इसके लिए आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पे ही लिंक मिलेगा। उसके बाद होम पेज पर बिहार iti counselling 2022 के जो सेक्शन जो लिंक आप लोगों को दिए जाएंगे उसमें यूजर आईडी पासवर्ड की सहायता से आप लोग लॉगिन करना होगा। तो जैसा कि आप लोग जो ऑनलाइन किए होंगे या अपना आईटीआई कार्ड का रैंक जो है आप लोग डाउनलोड किए होंगे तो उसके लिए भी आप लोगों को यूजर आईडी पासवर्ड की आवश्यकता हुई होगी। उसमें लॉगिन करने के बाद तत्पश्चात आप लोगों को आवेदक का फोटो हस्ताक्षर स्कैन करके अपलोड कर देना होगा। फिर अंतिम आवेदन सफल होते ही आप लोगों को प्रिंट आउट ले लेना है। तो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं, जैसा कि आप लोगों को महत्वपूर्ण लिंक भी यहाँ पे मिल जाते हैं इस वेबसाइट पे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ से आप लोग रैंक कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग यहाँ से जो अपना कॉलेज जो है चूज कर सकते हैं counselling के जरिए। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि counselling का शेड्यूल भी यहाँ पे दे दिया जाएगा। तो बहुत सारे यहाँ पे लिंक दिए गए हैं। आप इस वेबसाइट में आके जो है यहाँ पे आप लोग जो है यहाँ पे इस नोटिफिकेशन को यानी कि डायरेक्ट इस वेबसाइट के जरिए आप लोग जो है अपना counselling कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram Group का लिंक मिल जाएगा, आप लोग ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप लोगों को वहाँ से लिंक प्रोवाइड कर दिया जाए जिसके जरिए आप लोग यहाँ पे counselling कर पाएंगे। सो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे जरूरी दस्तावेज क्या है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बिहार iti रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स। आप लोगों का यहाँ पे iti counselling के लिए क्या क्या रिक्वायर्ड किए जाएंगे, तो काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे बताए गए हैं, लेकिन आप लोगों के पास ये डॉक्यूमेंट 100% हो ही जाएंगे। अगर आप लोगों का जो भी नहीं है वो आप लोग अच्छे से बनवा लीजिएगा ताकि आप लोगों को bihar iti counselling 2022 के लिए किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। आप लोगों को bihar iti counselling के लिए जितने भी मन में सवाल हो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, उसका 100% रिप्लाई मैं आप लोगों को कर दूंगा। या आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करके अपने सवाल हमसे पूछ सकते हैं, लिंक आप लोगों को इंस्टाग्राम का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोगों का bihar iti counselling का डेट जो है वो आप लोगों का इसी सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा, जैसा कि अभी तक सूचना आ रहा है। और जैसे इस पे जो है आप लोगों का डेट counselling का जारी किया जाएगा, मैं एक पूरा स्टेप पूरा प्रोसेस के साथ आप लोगों को एक वीडियो कंप्लीट बना के दे दूंगा ताकि आप लोग अपना खुद से मोबाइल की मदद से भी आप लोग अपना bihar iti counselling 2022 कर पाएंगे। सो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में जो भी जानकारी आप लोगों को दी गई है वो कहीं ना कहीं आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें ताकि आप लोगों को ऐसे ही बेहतरीन अपडेट्स लगातार मिलते रहें। तब तक के लिए मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद।